सो यार दोस्तों, यारों, फ्रेंडशिप के ऊपर ना हमारे बॉलीवुड में बहुत सारी मूवीज़ बनी हुई है लिटरली। मैं कितने सारे नाम गिना दूँ आपको। शोले, रिसेंट मूवीज़ के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ज़ेड एन एम डी, ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा भाई, और फिर दिल चाहता है, बहुत सारी मूवीज़ है, राइट। पर एक और ऐसी फ्रेंडशिप के ही आधार पर जहाँ पे फ्रेंडशिप सिर्फ और सिर्फ दोस्ती उनका मोटिवेशन है, इस बहुत ही खूबसूरत थॉट को लेकर आ रही है Uunchai. इलेवेंथ नवंबर को ये रिलीज़ होने वाली है अपने नज़दीकी सिनेमाघर में, और जिसमें बहुत ही तगड़ी स्टार कास्ट है, starting with Amitabh Bachchan, Boman Irani, Anupam Kher, Danny Denzongpa जैसे इतने legendary actors है इसमें, जो मुझे लगता है कि पहली बार चारों के चारों एक साथ आ रहे हैं, और इसके बाद मुझे नहीं पता कि वो कब एक साथ आएंगे या फिर कब कोई ऐसे प्रोजेक्ट के ऊपर वो काम करेंगे, ऐसी फिल्म के अंदर वो काम करेंगे। तो I think writer director जो है सूरज बड़जात्या है, उन्होंने काफ़ी दिमाग लगाया है इन सभी को चारों को एक साथ बुलाकर इस मूवी को बनाने के पीछे। डायरेक्टर राइटर के बारे में बात कर ही रही हूँ, सूरज बड़जात्या सर के बारे में, तो उन्होंने इसके पहले जो मूवीज़ बनाई हुई है वो भी बहुत अमेजिंग और एवरग्रीन है। नहीं पता, अरे हम आपके हैं कौन, हम साथ साथ है, और उसके बाद विवाह, फिर मैंने प्यार किया, ऐसी मूवीज़ है जो हम कितनी भी बार और कभी भी देख सकते हैं, राइट। और पर हालांकि प्लस है तो माइनस भी है, हालांकि उनकी एक दो फिल्म्स ऐसी भी है जिनके नाम भी मुझे लेना इतना अच्छा नहीं लग रहा, बट एनीवे मैं प्रेम की दीवानी हूँ और uh, Prem Ratan Dhan Payo, yes. But despite of giving these flops, I think Suraj Barjatya ji ने बहुत ही बढ़िया काम किया है हमारे बॉलीवुड इंडस्ट्री में, उनका काफ़ी बढ़िया योगदान रहा है। अगर हम लोग राइटर के बारे में बात करेंगे तो सुनील गांधी ये राइटर है इस मूवी के, uh, और Uunchai ये जो नाम है ये बेसिकली क्यों है मैं बताती हूँ। सो बेसिकली ये चारों दोस्त है और जो डैनी है हम सभी के फेवरेट एक्टर, तो उनकी एक ख्वाहिश होती है कि उनके बर्थडे के दिन उनके जाने से पहले उनको एवरेस्ट की ऊंचाई तक जाना है।
एक बार तुम तीनों के साथ मुझे अपना बचपन फिर से जीना है। किसी भी तरह एक बार एवरेस्ट तक जाना है।
साल में एक दिन तेरा बर्थडे आता है, उसमें भी तेरा ये जो एवरेस्ट है ना, ये सारे गिफ्ट ले जाता है।
अब एवरेस्ट कोई ऐसा वैसा तो you know mountain है नहीं जहाँ पे कोई भी ऐरा गैरा नत्तू खैरा जाएगा और उसकी ऊंचाई कर लेगा, राइट। पर वहाँ का जो ट्रेक है वो हालांकि हम जैसे जो नौजवान हैं, जो यंगस्टर्स हैं, उन्हीं के पसीने छूट जाते हैं और बहुत कम लोग होते हैं जो ऊपर तक पहुंचते हैं। पर यहाँ पर जो लिटरली जो इतने एजेड स्टार कास्ट दिखाई गई है, जो कि एक्चुअली एजेड भी है, तो उनकी एज के दरमियान ये ऊंचाई का मतलब एक आइडिया लेकर आना, ये I think it's a very fresh plot और मुझे काफ़ी पसंद आया। um, इस सभी में जो फीमेल एक्ट्रेसेस हैं उनके भी मैं बात करना चाहूँगी। parineeti chopra भी इसमें हमें नज़र आएंगी और um, उसी के साथ साथ Neena Gupta है और Sarika ठाकुर है। Sarika ठाकुर जी का काफ़ी सालों बाद कमबैक है स्क्रीन के ऊपर, तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ उनको देखने के बाद। काफ़ी वो फ्रेश और एवरग्रीन नज़र आ रही है हमेशा की तरह। ओके, सो अब uh, काफ़ी सब कुछ अच्छा है क्योंकि प्रोडक्शन हाउस जो है वो राष्ट्रीय प्रोडक्शन है और Rajshri production one of the oldest production houses है of this country, and you all know कि मराठी इंडस्ट्री का मराठी इंडस्ट्री में उनका काफ़ी बड़ा योगदान रहा है। तो बहुत सारे सालों बाद हिंदी के मूवीज़ के प्रोडक्शन में राजश्री प्रोडक्शन आगे आए हैं, तो काफ़ी सारी उम्मीदें हैं। पर सब कुछ अच्छा अच्छा है तो पर कुछ एक चीज़ ऐसी है जो मुझे नहीं पसंद आई और वो है जिस तरीके से इसका trailer काटा गया है, मतलब एडिट किया गया है। लिटरली uh, सारी स्टोरी आपने दिखा दी है, कैसे चार दोस्त एक मिशन के लिए लग जाते हैं और वो पहुंच भी जाते हैं, मतलब वो सारी चीज़ें। अब बचा ही क्या है मतलब मूवी में देखने के लिए। uh, तो ये एक वीक पॉइंट मुझे लगा कि अगर आपने थोड़ा सा और हमारी एक्साइटमेंट बढ़ाने के लिए कुछ चीज़ें ना दिखाई होती trailer में, uh, तो शायद हम सभी लोग वो गेस करने के चक्कर में थिएटर आने के लिए मजबूर हो जाते। पर तब भी मैं कन्विंस हूँ क्योंकि ये सारी जो स्टारकास्ट है ये काफ़ी तगड़ी है और ये पता नहीं शायद इनको हम लोग साथ में एक और बार कब देखेंगे। um, पर uh, जैसे मैंने कहा कि अब सिर्फ यही देखना बाकी रह गया इस मूवी में कि ये जो चार दोस्त हैं इनकी जो इक्वली कैरेक्टर जो uh, उनकी डेवलपमेंट होगी और जो कैसे एक दूसरे के साथ इनका सफ़र हमें दिखाई देगा और बीच बीच में कॉमिक मोमेंट्स भी है जो अच्छे लगे मुझे।
Alright, everybody smile.
बाथरूम के लिए कब रुकना वो भी आप बता दो, कब आएगी इसका भी तुमने प्लान बनाया होगा। हाँ बनाया होगा कि नहीं?
ए धक्का क्यों दे रहा यार?
मतलब।
और बस इसी को देखने के लिए मैं एक्साइटेड हूँ इस मूवी के लिए। पर देखते हैं एक और कोई trailer अगर इन बिटवीन आता है तो उसका भी हम लोग रिव्यू देंगे, बिकॉज why not. और फिलहाल वक्त तो चला आप सभी को टाटा बाय बाय बोलने का, but don't forget to like share and subscribe to City Lights. और मूवी uh, रिव्यूज़ के लिए और मैं कौन से और मूवीज़ और ट्रेलर्स हैं जिनके बारे में मैं रिव्यू दूँ, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Till then peace out.